नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs Program में मैं पुखराज गिरी करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। दिन है शनिवार और मैं लेकर आ चुका हूं आपके लिए current affairs का ये वीडियो। सबसे पहले आप सभी से माफ़ी मांगना चाहूँगा, सॉरी कहना चाहूँगा, लास्ट सैटरडे को कुछ कारणों से मैं नहीं ला पाया था वीडियो, तो इस सैटरडे को उसकी भरपाई कर दूंगा, टेंशन मत लीजिए। मई के माह में ट्वेंटियथ से लेके थर्टी फर्स्ट तक, मतलब पूरे मई का यहाँ पर current affairs जो है अपन क्या करेंगे, एनालाइज कर लेंगे, कंप्लीट कर लेंगे इसको, ठीक है। कुछ बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में, ज़रूर देखिएगा, आपको प्री और मेंस दोनों में बहुत ही फ़ायदा होने वाला है। तो बिना टाइम को वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं क्या, खाली स्लाइड समझ जाओ यार, क्या है एक साहित्यकार। तो साहित्यकार के लिए आपको याद रखना है शर्मा जी। क्या याद रखोगे? शर्मा जी, ठीक। अब जी से पहले है गिरिजा, पहला जी है क्या? गिरिजा, और दूसरा जी क्या है? गीता, ठीक। अब ये जो गिरिजा जी हैं, इनका जन्म कब हुआ है? तो इनका जन्म हुआ है कार्तिक मंथ में, कार्तिक मास, कुंवार कार्तिक सुने होगा। और ये जो गीता जी है ना, ये ना शिव जी की बहुत भक्ति करती हैं, शिव जी की बहुत पूजा करती हैं। और कैसे पूजा करती हैं? तो शिव जी की उपासना करते हुए ये उपनिषद पढ़ती हैं। क्या पढ़ती हैं? उपनिषद। क्लियर है? तो मैंने क्या बताया, शर्मा जी, जी से याद रखना गिरिजा और गीता। गिरिजा जी का जन्म कब हुआ है? कार्तिक मास में। और गीता मैडम जो हैं वो किसकी उपासना करती हैं? शिव जी की। और क्या पढ़ती हैं? उपनिषद पढ़ती हैं। चलिए अब जो पहेली थी उस पहेली को क्या कर लेते हैं, पूर्ण कर लेते हैं। पूर्ण तो सबसे पहले गिरिजा आगे लगा दीजिए शर्मा, और गीता के आगे लगा दीजिए आप शर्मा। तो गिरिजा शर्मा, गीता शर्मा। अब इनकी रचना है कार्तिक महात्म। क्या रचना है गिरिजा जी की? कार्तिक महात्म। और गीता जी की क्या रचना है? तो है शिव महापुराण। क्लियर है ये? तो गीता शर्मा जी की रचना शिव महापुराण पहली, और उपनिषद से दूसरी रचना क्या है? तो है ई शादी नौ उपनिषद। समझ में आया? ईशादि नौ उपनिषद। तो मैंने आपको क्या बताया, शर्मा जी, जी से गिरजा और गीता। गिरजा जी का जन्म कब हुआ है? तो कार्तिक मास में, और गीता मैडम शिव जी की पूजा करती है उपनिषद पढ़ के। तो गिरजा शर्मा लगा दीजिए आगे, गीता शर्मा लगा दीजिए आगे, तो नाम हो गया गिरजा शर्मा, गीता शर्मा। गिरिजा शर्मा जो है उनकी रचना का क्या नाम है? कार्तिक से कार्तिक महात्म। अब समझिएगा, ये जो कार्तिक महात्म है ना, बेसिकली ये संस्कृत में श्लोक जो है ना उसके फॉर्म में लिखा गया क्या था, एक ग्रंथ। उसका उन्होंने क्या किया है, छत्तीसगढ़ी में गद्यानुवाद किया है। छत्तीसगढ़ी में क्या किया है, गद्यानुवाद। वैसे ही गीता शर्मा जी ने शिव महापुराण और ईशादि नौ उपनिषद, ये दोनों क्या थे, तो ये दोनों ना संस्कृत के महाकाव्य, और ये दोनों महाकाव्यों का भी क्या किया है, तो छत्तीसगढ़ी में गद्यानुवाद। तो तीनों, कार्तिक महात्म भी गद्यानुवाद है, शिव महापुराण भी और ईशादि नौ उपनिषद, ये तीनों क्या है, गद्यानुवाद है छत्तीसगढ़ी भाषा में। ठीक, तो I hope ये जो साहित्यकार वाला सेक्शन है इसको अच्छे से आप समझ गए होंगे। अब क्या करते हैं, तो लास्ट वीडियो में कुछ क्वेश्चंस को देखा था, उन क्वेश्चंस को एक बार अपन फिर से फटाफट से उनके आंसर्स को देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन था, राजीव गांधी किसान न्याय योजना के तहत छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा किसानों को धान की फसल के बदले वृक्षारोपण करने पर प्रति एकड़ कितनी इनपुट सब्सिडी? तो मैंने आपको बताया था अगर वृक्षारोपण करेंगे तो इनपुट सब्सिडी बढ़कर हो जाती है कितनी, दस हज़ार रुपये। क्लियर है? तो ऑप्शन नंबर डी दस हज़ार ये होने वाला था आपका सही आंसर। अगला क्वेश्चन क्या था, छत्तीसगढ़ में चिरायु योजना के अंतर्गत कितने उम्र तक के बच्चों का निःशुल्क जांच एवं उपचार किया जाएगा? तो वो भी देखे थे, शून्य से अट्ठारह वर्ष, किसमें दिया है, ऑप्शन ए सही आंसर है ये। चलो नेक्स्ट क्या है, थर्ड क्वेश्चन, पौधा हमारा जीवन आपका अभियान किस योजना के तहत चलाया जा रहा था? तो लास्ट टाइम देख ही लिए थे यार, हरियाली प्रसाद योजना के अंतर्गत क्या किया जा रहा था, इसको चलाया जा रहा था, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय निम्न में से किस कोर्स की पढ़ाई कराने वाला देश का पहला विश्वविद्यालय बनेगा? लास्ट वीडियो में देखे थे, नेशनल कैडेट कोर एनसीसी की पढ़ाई कराएगा, ऑप्शन बी में दिया हुआ है। ठीक, और फाइनली लास्ट क्वेश्चन क्या देखे थे, तो लास्ट क्वेश्चन था हमारा, हाल ही में निम्न में से किस जिले में बायोडाइवर्सिटी पार्क का उद्घाटन किया गया है? सरगुजा में देखे थे, ऑप्शन नंबर सी सरगुजा होगा। एक क्वेश्चन और बचा यार, छह क्वेश्चन थे।
एनीवेज चलो, मनरेगा में रोजगार सहायकों का मानदेय बढ़ाकर कितना कर दिया गया था? तो नौ हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये कर दिया गया था। लास्ट वीडियो में इसको देख लिया था, ऑप्शन नंबर सी। तो फटाफट क्या किया है, लास्ट वीडियो के जो क्वेश्चंस थे उसके सही आंसर्स को देख लिया है और अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है उसको, तो क्या है देखिए, दंतेश्वरी मंदिर में मुख्यमंत्री जी ने चढ़ाया है ग्यारह किलोमीटर लंबी चुनरी, या इन्होंने चढ़ाई है। ठीक है भाई, दंतेवाड़ा के बारे में पहले आप जान लो कि माँ दंतेश्वरी का मंदिर जो है वो कहाँ पर है, तो दंतेवाड़ा प्रैक्टिकली गांव में है, नाम है क्या, तराला, तराला गांव। ठीक है, यहाँ पर दो नदियां हैं, क्या क्या नाम है, तो एक का नाम है शंखिनी और दूसरे का नाम है डंकिनी। तो शंखिनी और डंकिनी नदियां जो हैं उन नदियों के संगम पर ही दंतेवाड़ा में माँ दंतेश्वरी का क्या है, मंदिर है। यहाँ पर मुख्यमंत्री जी ने क्या किया है, तो ग्यारह किलोमीटर लंबी चुनरी जो है उसको क्या किया, अर्पित किया, चढ़ाया। एक पॉइंट बीच में मेरे को याद है और बता देता हूँ, शंखिनी छत्तीसगढ़ की सबसे प्रदूषित नदी है। तो दो चार फैक्ट यहाँ से प्री के बन सकते हैं। ठीक है, अब देख लेना ना, के किलोमीटर लंबी चुनरी है, ग्यारह किलोमीटर, ये नहीं पूछने वाला है ना पीएससी, कितना किलोमीटर लंबा चुनरी जो था वो चढ़ाया गया है, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट नहीं है। इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है, तो इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि इस चुनरी को बनाया किसने है। तो समझिएगा, एक ब्रांड है जिसका नाम है डैनेक्स, D A N N E X, Dannex. ठीक है, तो डैनेक्स की महिलाओं ने इसको बनाया, लगभग तीन सौ महिलाओं ने सात दिन में बनाया और एक वर्ल्ड रिकॉर्ड उसको बना दिया। ठीक है भाई, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है यहाँ पर, डैनेक्स है। डैनेक्स को समझिए, डैनेक्स का क्या मतलब है पता है, तो इसका फुल फॉर्म है दंतेवाड़ा नेक्स्ट, दंतेवाड़ा नेक्स्ट, ये है डैनेक्स का फुल फॉर्म। ठीक, अब समझिए हुआ क्या, लगभग ना सोलह महीनों पहले, सोलह महीनों पहले मतलब एकदम पीक कोविड वाला समय। ठीक, पीक कोविड क्यों कह रहा हूं, क्योंकि अब स्थिति थोड़ी सी ठीक है, सुधर गई है, इसलिए ना। इस समय ना दंतेवाड़ा जो डिस्ट्रिक्ट है, अब छत्तीसगढ़ में आपको पता होगा दंतेवाड़ा जिला कहाँ है, तो नीचे एकदम दक्षिण में बस्तर में, और कैसा है ये, तो जनजाति बहुल क्षेत्र है, ठीक है, ट्राइबल एरिया है। यहाँ पर महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए, इसका मतलब क्या हुआ, जो विमेन है वहाँ पर उनको सेल्फ डिपेंडेंट बनाने के लिए क्या किया था, जो जिला प्रशासन है दंतेवाड़ा ने, उसने ग्राम पंचायत हारम, हारम नाम का ग्राम पंचायत है, वहां पर एक तो गारमेंट फैक्ट्री लगाई। गारमेंट फैक्ट्री समझते हैं ना, रेडीमेड कपड़े का फैक्ट्री, तो उसका नाम है क्या, नवा दंतेवाड़ा गारमेंट फैक्ट्री। तो नवा दंतेवाड़ा गारमेंट फैक्ट्री लगाई। ब्रांड नेम क्या रखा गया, तो ब्रांड नेम रखा गया डैनेक्स। आज की डेट में पूरी इंडिया में ये जो ब्रांड है ये फेमस है, सप्लाई होता है पूरी इंडिया में।
ठीक है, अब इसके माध्यम से वर्तमान परिस्थिति को आप देखोगे ना तो लगभग 800 प्लस महिलाओं को क्या मिल रहा है, रोजगार। और पिछले छः महीनों की अगर मैं बात करूं तो लगभग 50 करोड़ से अधिक का सेल ये कंपनी डायनेक्स कर चुकी है। अब आप सोचो, हम लोग Raipur में रह के या बड़े शहरों में रह के हम लोग डरते हैं कि एक छोटा सा हम लोग धंधा चालू करेंगे तो पता नहीं क्या हो जाएगा, नुकसान हो जाएगा। ये लोग एकदम दूर जनजातीय क्षेत्र है, वहाँ पर रह के कितना धंधा करें, पिछले छः महीने में 50 करोड़। तो अंग्रेजी में कहते हैं ना, where there is a will there is a way. तो जहाँ पर अगर आप एकदम अड़ जाओ कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, तो हो ही जाएगा। तो वैसी पीएससी की परीक्षा भी है, अड़ जाओगे, करहूच करबोच, ऐसा वाला जब आपके मन में आ जाएगा ना तब होक रहेगा यार। ठीक है, एनीवेज चलो वापस आते हैं। तो हुआ क्या, लगभग 800 से अधिक महिलाओं को अभी तक इसमें क्या मिल चुका है, एम्प्लॉयमेंट मिल चुका है। लगभग 50 करोड़ से अधिक का पिछले छः महीनों में ये कंपनी है डायनेक्स, उसने सेल भी कर दिया है। पूरे भारत में अभी कपड़े इसके होते हैं सप्लाई। ठीक, अब सीधा सी बात है यार, जब इतना ज़बरदस्त सेल्स है तो एक ही जगह से थोड़ी हो पाएगा सब कुछ, अलग-अलग यूनिट खुलेगा। ठीक है, एक ही फैक्ट्री में से कितना सेल्स के लिए कितना उत्पादन कर लोगे। तो वैसे ही क्या है, वर्तमान परिस्थिति में अब इसके यूनिट कितने बढ़ चुके हैं, तो अब हो चुके हैं कुल चार। पहला है हारम, फिर है बारसूर, फिर है कारली, फिर क्या है कटे कल्याण। सब दंतेवाड़ा में है। नाम याद रखना है ना तो एच बी के करके याद रख सकते हो। तो एक ठो आता है ना डब्ल्यू डब्ल्यू ई, तो गांव को जावे ना तो मन डब्ल्यू डब्ल्यू ई नहीं बोल सकते, क्या बोलते पता है, डब्ल्यू डब्ल्यू। तो डब्ल्यू डब्ल्यू में एक जन आदमी आया पहली पुराना, उसका नाम है शॉन माइकल्स, बोल का है heart break kid H B K, मुझे याद आ गए। तो एच से क्या है, एच से है, इस लाइन को हटा देता हूं, हारम, हारम। और बी से क्या है, बारसूर है भैया, हारम हो गया, बारसूर हो गया। अब के से देखिए क्या है, दो ठो है, एक ठो है ना कारली और दूसरा क्या है तो है कटे कल्याण। तो एक ठो कारली है और एक ठो क्या है कटे कल्याण, एच बी के करके याद रख सकते हो। सबसे नवीनतम क्या है, कटे कल्याण। तो अब भी मई के महीने में ये जो कटे कल्याण में जो नया यूनिट बना ना, उसका क्या हो रहा था, उद्घाटन। क्या हो रहा था, उद्घाटन। किसके द्वारा किया गया, तो सीएम सर थे हमारे भूपेश बघेल जी वहां पर। ठीक है, इसी समय एक नई यूनिट, कौन सी यूनिट, पांचवी यूनिट। तो पांचवी यूनिट जिसका नाम कहाँ पर है, नाम क्या बोलूं, कहाँ पर है या कहाँ बनेगी, तो वो बनेगी छिंदनार में। समझ में आया, नाम वाम तो वही रहेगा, नाम कैसे बदल जाए, मैं हूँ कैसे कैसे को उठा दे तो कई गाँव ले। तो पांचवी यूनिट कहाँ बनेगी, छिंदनार, ये भी कहाँ पर, दंतेवाड़ा में। इसके लिए क्या किया गया, एक M O U, memorandum of understanding का निष्पादन किया गया। सबसे पहले समझो एम ओ यू क्या है, तो इंग्लिश में तो लगभग सब जान गए होंगे, ठीक है, हिंदी वालों के लिए मैं समझा देता हूं।
ये ना आपसी सहायता के लिए एक प्रकार का ज्ञापन है, समझ लो, जो दो पार्टियों के मध्य में क्या किया जाएगा, अधिक भी पार्टीज हो सकती हैं, साइन किया जाएगा। जब ये लोग साइन कर लेंगे ना तो किसी कॉमन काम के लिए या कॉमन एम के लिए लोग क्या करेंगे, काम करेंगे, ठीक है। तो वैसे ही एक एमओयू जो है उसका क्या किया गया है, निष्पादन किया गया, साइन किया गया। बहुत एकदम कॉमन लैंग्वेज में बता दिया हूँ एमओयू में, इसका डेफिनेशन देखोगे तो बहुत एकदम क्लिष्ट क्रिटिकल टाइप का रहता है, ठीक है। तो दो या दो से अधिक पार्टी जो भी हैं वो साइन कर रहे हैं, वो लोग आपस में जब एक सहायता के लिए ज्ञापन साइन कर लिए, मतलब आपस में क्या करेंगे, कोऑपरेट करके किसी काम को करने वाले हैं। तो क्या काम होगा भाई, तो इस एमओयू के माध्यम से क्या किया जाएगा पता है, ये जो पांचवा यूनिट बनेगा ना छिंदनार में, उसके कपड़े को यूके और यूएस में एक्सपोर्ट किया जाएगा। तो यूके बोले तो यूनाइटेड किंगडम और यूएस बोले तो यूनाइटेड स्टेट्स। तो यूके में कौन कौन सा देश आते हैं कमेंट करके बताओ तुम ना। तो यूके और यूएस में क्या किया जाएगा, एक्सपोर्ट किया जाएगा। बहरहाल ये जो एमओयू है किसके किसके मध्य हुआ है, तो डेनेक्स एफपीओ एक पार्टी है और दूसरा जो पार्टी है ना वो है एक्सपोर्ट हाउस तिरुपुर, तिरुपुर बोले तो तमिलनाडु। तो डेनेक्स एफपीओ और export house Tirupur, export house जो है ना इस फील्ड में एक बहुत बड़ा होलसेलर है, मान लो गारमेंट फील्ड में, ठीक है। तो एक्सपोर्ट हाउस तिरुपुर और डेनेक्स एफपीओ के बीच में एमओयू हुआ। इस एमओयू से क्या होगा, डेनेक्स का जो कपड़ा है वो अब यूके और यूएस दोनों जगह एक्सपोर्ट किया जाएगा। अब समझ लो एक्सपोर्ट किया जाएगा मतलब क्या होगा, सेल बढ़ेगा। जब सेल बढ़ेगा तो उत्पादन बढ़ाना पड़ेगा, उत्पादन बढ़ाओगे मतलब फैक्ट्री और लगेगी, और फैक्ट्री लगेगी तो और लोग लगेंगे, और लोग लगेंगे तो क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट जो है वो और बढ़ेगा। क्लियर है? तो बहुत अच्छा है ये स्थिति, कपड़ा बहुत अच्छा हुई, स्थिति बहुत अच्छा है। और मैं आपको बता दूं इससे क्या होने वाला है फायदा, तो समझिएगा, ना सिर्फ ये जो एम्प्लॉयमेंट है बढ़ेगा, बल्कि ये जो डेनेक्स ब्रांड है जो कि अब क्या हो रहा है पूरे भारत में अपना नाम कमा रहा है, ये वैश्विक स्तर पर नाम कमाएगा और दंतेवाड़ा जो है वो वर्ल्ड फेमस हो जाएगा। समझ में आया? तो ये है डैनेक्स। ये जो डैनेक्स है ना, इसको आप लोग एग्जाम्पल के तौर पे जब ऐसे लिखोगे तब वहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो। समझ में आया ना? ऐसे लिखोगे ना तो डैनेक्स जो है उसको एग्जाम्पल दे सकते हो कि किस प्रकार से सरकार की मदद से जो जनजातीय महिलाएं हैं दंतेवाड़ा जिला की, उनमें क्या हो रहा है, तो आत्मनिर्भरता जो है वो जनरेट हो रही है या आत्मनिर्भर उनको बनाया जा रहा है। और एग्जाम्पल के लिए डैनिक्स दे सकते हैं। प्री में पूछ भी सकता है कि कितने यूनिट हैं, तो ये चार यूनिट हैं। प्री में यह भी पूछ सकता है कि पांचवा यूनिट कहाँ पर है या कहाँ खुल रहा है, तो ये पांचवा यूनिट जो है वो कहाँ खुल रहा है करके यह भी हो सकता है पांचवा छिंदनार। क्लियर है ये?
ठीक, एकदम इजी पूछी का पूछ दी, चुनरी चढ़ाए रही से तो कौन मन बना है, तो डेनेक्स करके एक क्वेश्चन ये भी हो सकता है, बट इसके आने का चांस थोड़ा सा कम है। क्लियर? तो ये जो पहला न्यूज़ था इसको एकदम डाइसेक्शन करके देख लिए हैं हम लोग। चलो भाई अगले पे आते हैं, देखते हैं क्या है। तो भेंट मुलाकात में मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी ने जगदलपुर विधानसभा क्षेत्र में कुछ घोषणा की है। ठीक है, तो जगह थी जहां से ये घोषणा हुई मंगलपुर। तो जगदलपुर विधानसभा के मंगलपुर से एक बहुत बड़ी घोषणा की। क्या बहुत बड़ी घोषणा की है देख लेते हैं। तो छत्तीसगढ़ देश का ऐसा दूसरा राज्य होगा जो कि नेशनल पार्क, राष्ट्रीय उद्यान जो एरिया है ना, उसमें वन संसाधन मान्यता पत्र जो है उसको जारी करेगा, देगा, प्रदान करेगा। तो तुरंत मन में क्वेश्चन आएगा, जब दूसरा है तो पहला कौन है? तो पहला ओडिशा। कई ठो न्यूज़पेपर में ना महाराष्ट्र पढ़ा हूं मैं, ओडिशा है, डीपीआरसीजी की वेबसाइट में जाकर देख लेना भैया। ठीक है, तो दूसरा ऐसा राज्य है जो कि वन संसाधन मान्यता पत्र देने वाला है। पहला कौन सा है? तो उड़ीसा है। कहाँ से घोषणा हुई है? तो मंगलपुर से। इतना देख लिए, ठीक है भाई। अब सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि ये जो नेशनल पार्क एरिया में वन संसाधन मान्यता पत्र मिल रहा है, इसका क्या मतलब, मतलब ये वन संसाधन मान्यता पत्र क्या होता है, मान्यता पत्र जो है वो क्या है? तो ना वर्ष 2006 में एक अधिनियम आया था जिसका नाम क्या था? तो नाम था वन अधिकार अधिनियम। इंग्लिश में क्या बोलते हैं? तो बोलते हैं फॉरेस्ट राइट्स एक्ट। तो 2006 में आया वन अधिकार अधिनियम, फॉरेस्ट राइट्स एक्ट, जिसके माध्यम से क्या किया जा रहा है? तो F D S T, forest dwelling scheduled tribe, मतलब वन में निवासरत अनुसूचित जनजातियां, और दूसरी O T F D, other traditional forest dwellers, अन्य पारंपरिक वनवासी या वन निवासी कह सकते हैं। समझ में आया? तो ये ऐसे लोग हैं जो कि ट्रेडिशनली क्या कर रहे हैं, तो या तो वनों में रह रहे हैं या उसके आसपास के गांवों में रह रहे हैं। समझ में आया? तो इनका जो वन भूमि, जो फॉरेस्ट लैंड है, उस पर अधिकार है उस अधिकार की क्या करेगा, रक्षा करेगा वन अधिकार अधिनियम 2006। अब समझिएगा बेसिकली होता क्या है। आप सभी जानते हैं कि जब ये जनजातियां या ये लोग वनों में रह रहे हैं या वनों के नज़दीक रह रहे हैं तो काफ़ी लंबे समय से अपनी आजीविका, इंग्लिश में लाइवलीहुड कहते हैं, और अन्य ज़रूरतों के लिए वनों पर आधारित होंगे। लेकिन वनों पर इनका जो अधिकार है उसके लिए इनके पास कोई डॉक्यूमेंट है नहीं, मतलब कभी भी कल कोई चाहे तो वहाँ से उनको उठा के भगा सकता है, हाँ कि ना। तो उनके इसी अधिकार को संरक्षित रखने के लिए, कंजर्व करने के लिए यह अधिनियम आया था। अब इसके अंतर्गत क्या बांटा जाता है, वन संसाधन मान्यता पत्र। अब ये जो आप खुद समझ जाओ वन संसाधन मान्यता पत्र है, उसमें बेसिकली होता क्या है, इनको इनके आसपास की जो वन भूमि है उसका क्या मिलता है, मालिकाना हक। इसका ये मतलब नहीं पूरा मालिकाना हक आगे सब लोग बेच देबो करके। मालिकाना हक किस सेंस में, तो यहाँ के जो वन उत्पाद हैं उसको वो लोग यूज़ कर सकते हैं, लेकिन साथ ही वहाँ वन की और वहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी है, जैव विविधता, उसके संरक्षण की भी, उसके मैनेजमेंट मतलब प्रबंधन की भी जिम्मेदारी क्या होगी, इन्हीं लोग की होगी। लेकिन फिर भी ठीक है ना, कम से कम एक ऐसा अधिकार पत्र मिल गया जिसमें वनों के जो उत्पादन है उस पर इनका अधिकार रहेगा, तो कम से कम उन उत्पादनों को वो यूज़ कर सकेंगे, उसको बेच सकेंगे, जिससे क्या होगा, ना सिर्फ इनको रोजगार मिलेगा बल्कि आर्थिक रूप से भी ये क्या हो जाएंगे, स्ट्रांग हो जाएंगे। क्लियर है? तो इस अधिनियम के माध्यम से ऐसी मान्यता पत्र, वन संसाधन मान्यता पत्र जो है वो राज्य सरकार जारी करता है यहाँ की जनजातियों के लिए। कैसे लोग हैं, तो या तो फॉरेस्ट में रह रहे हैं, वनों में रह रहे हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, या बहुत लंबे समय से पारंपरिक रूप से रह रहे वनवासी हैं। क्लियर है ये? तो उनको मिल रहा है। एक और चीज़ बता देता हूँ, यहाँ से एक रैंक तो आप पढ़े होंगे कि उड़ीसा के बाद छत्तीसगढ़ सेकंड रैंक है नेशनल पार्क एरिया में देने वाला। नेशनल पार्क एरिया में देने वाला छत्तीसगढ़ क्या है, सेकंड रैंक है। और ध्यान रखना, जगदलपुर जो है ना, जगदलपुर ऐसा पहला नगर निगम है जहां पर, नगर निगम मतलब शहरी क्षेत्र होगा, बृहत्तर शहरी क्षेत्र, हाँ कि ना, लार्जर अर्बन एरिया, जहां पर वन संसाधन मान्यता पत्र बांटे गए हैं। समझ में आया? 2020 में बांटा गया था जगदलपुर में वन संसाधन मान्यता पत्र। तो ध्यान रखेंगे, जगदलपुर नगर निगम एक ऐसा या एकमात्र नगर निगम, या कह दूं एकमात्र तो नहीं हो सकता है, इसके बाद किसी राज्य में और हुआ हो, लेकिन ऐसा पहला तो 100% कह सकता हूं। तो जगदलपुर नगर निगम ऐसा पहला नगर निगम था भारत में जिसमें, या नगर निगम मतलब नगरीय क्षेत्र हो गया, तो नगरीय क्षेत्र में क्या किया गया है, वन संसाधन मान्यता पत्र को बांटा गया है। ठीक है, यहां से एक और चीज समझ लो, नेशनल पार्क, तो छत्तीसगढ़ में कितने नेशनल पार्क हैं, तो 3 नेशनल पार्क हैं यार। क्या क्या नाम है, तो आप याद रख सकते हो, पहला है इंद्रावती नेशनल पार्क, दूसरा क्या है तो है, देखो आधा हिंदी आधा इंग्लिश में लिख रहा हूं, गुरु घासीदास नेशनल पार्क, और तीसरा क्या है तो है कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान या नेशनल पार्क। इंद्रावती 1978 में बना है, बारह सौ अंठावन वर्ग किलोमीटर, 1258 वर्ग किलोमीटर क्या है इसका क्षेत्रफल है। ठीक है, गुरु घासीदास 1981 में बना है नेशनल पार्क ये, और क्षेत्रफल कितना है 1441 स्क्वायर किलोमीटर। और कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान जो है 1982 में बना है ये, और इसका क्षेत्रफल लगभग 200 वर्ग किलोमीटर है। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान बीजापुर जिले में है, गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान कोरिया जिले में है, और कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान जो है वो बस्तर जिले में या बस्तर डिस्ट्रिक्ट में है। साथ में एक और चीज़ बता दूं, बीजापुर ही छत्तीसगढ़ का एकमात्र ऐसा जिला है जहां पर राष्ट्रीय उद्यान और वन्यजीव अभ्यारण्य दोनों हैं। तो राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है इंद्रावती, वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है तो भैरमगढ़ और पामेड़। इतना सारा इंफॉर्मेशन आपको बता दिया हूँ, ठीक है। तो ध्यान रखना, जब हम लोग वर्ल्ड कप जीते थे ना 1983 में, तो हमारे यहाँ तीन ठो क्या बना था वन्यजीव अभ्यारण्य, एक भैरमगढ़, एक पामेड़ और तीसरा क्या था उदंती, याद रखना। तो भैरमगढ़ पामेड़ तो बताया छूं बीजापुर में, उदंती कहाँ पर है तो गरियाबंद में। तो उन्नीस सौ तिरासी में तीन ठो, क्लियर है ये, ठीक। अब अगर इसको मैं प्री और मेंस पॉइंट, पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं, ठीक है, तो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से आप फिर से ऐसे में वन संसाधन मान्यता प्राप्त पत्र जो है उसको आप यूज़ कर सकते हो कि किस प्रकार से इससे आदिवासियों को या जो वनवासी हैं उनको रोजगार प्राप्त होगा और उनकी आय में क्या हो सकेगी, वृद्धि हो सकेगी। प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखेंगे तो रैंकिंग पूछ सकता है भाई, कौन से नंबर का राज्य है, किस एरिया में दे रहा है ये भी पूछ सकता है, तो नेशनल पार्क एरिया में दे रहा है, ठीक है। पहले में कौन सा है तो उड़ीसा है। घोषणा कहाँ से हुई है तो मंगलपुर से हुई है, ये भी पूछा जा सकता है आपसे। तो प्री के तीन चार फैक्ट बन सकते हैं और मेंस के भी फैक्ट्स जिसको मैंने क्या किया है तो आप सभी को बता दिया है। चलो अब नेक्स्ट न्यूज़ देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या था तो मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी ने छत्तीसगढ़ का पहला FIFA approved synthetic football ground जो है विथ रनिंग ट्रैक इसका उद्घाटन किया। कहाँ किया है तो जगदलपुर प्रियदर्शनी इंदिरा स्टेडियम में। समझ में आया? ठीक है भाई। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना ही इंपॉर्टेंट है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा पूछ लेगा कि कहाँ पर हुआ है उद्घाटन, तो प्रियदर्शनी इंदिरा स्टेडियम है, कहाँ पर है तो जगदलपुर बस्तर जिला। अब थोड़ा सा समझ लो तो बस्तर में बेसिकली क्या किया जाए ना, ग्रास रूट लेवल पर फुटबॉल को और भी लोकप्रिय बनाया जा रहा है।
आप देखना बस्तर क्षेत्र से कुछ एक फुटबॉलर्स जो हैं वो ऑलरेडी स्कूल लेवल पर नेशनल खेल चुके हैं छत्तीसगढ़ से, ठीक है। और इसको बनाने के लिए एक फुटबॉल एकेडमी है जिसका नाम है क्या, आर्डोर फुटबॉल एकेडमी, भुवनेश्वर उड़ीसा की ये एकेडमी है। और इस एकेडमी का तथा बस्तर जिला का जो फुटबॉल संघ है और बस्तर का जो जिला प्रशासन है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, उनके बीच में क्या किया गया है, तो एमओयू भी किया गया है। इसके कारण क्या होने वाला है कि जो वहाँ पर खिलाड़ी हैं उनको नेशनल लेवल के जो कोचेज़ हैं वो उपलब्ध होंगे, जिससे उनके खेल में क्या होगा और सुधार हो सकेगा और राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर क्या करेंगे तो छत्तीसगढ़ का नाम ये लोग ऊंचा कर देंगे या कर सकेंगे। चलिए अगला क्या है, छत्तीसगढ़ में जैव विविधता दिवस। तो आपको बता दूं अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब था, तो यह था 22 मई के दिन, ठीक है। इस अवसर पर क्या किया मुख्यमंत्री हमारे जो भूपेश बघेल जी हैं उनके निवास कार्यालय में एक प्रोग्राम आयोजित होता है, नाम क्या था, परिचर्चा एवं पुरस्कार वितरण कार्यक्रम। अब इसके माध्यम से इन्होंने क्या किया, दो लघु चित्र, दो शॉर्ट फिल्म जो है, शॉर्ट फिल्म, इसका लोकार्पण किया है। पहला कौन सा है, तो आप देखना जो मनेन्द्रगढ़ फॉरेस्ट डिवीजन है, समझ में आया। तो मनेन्द्रगढ़ जो वन मंडल है वहां पर आप सभी को पता होगा गोंडवाना मरीन फॉसिल पार्क बन रहा है, उस पर आधारित एक शॉर्ट फिल्म है, नाम है छत्तीसगढ़ में जीवन चिन्ह मानव अस्तित्व के परे। इंग्लिश में क्या है, life impressions in Chhattisgarh beyond human existence. समझ में आया, ये इंग्लिश में नाम है। इसके अलावा आपको पता होगा छत्तीसगढ़ में वन क्षेत्रों में बहुत से शैल चित्र पाए जाते हैं, इंग्लिश में क्या कहते हैं इनको, रॉक आर्ट कहते हैं, टेक्निकल वर्ड। तो जितने भी शैलाश्रय थे, रॉक शेल्टर्स थे, वहाँ पर प्राचीन काल में मानव जब रहता था तो वहाँ की दीवारों पर क्या किया जाता था, चित्रकारी, उन्हें ही क्या कहा गया है, शैल चित्र, इंग्लिश में रॉक आर्ट कहा गया है, केव पेंटिंग भी कहा गया है। रॉक शेल्टर मतलब केव थी तो उसी में रहता था, उसमें पेंटिंग किया है तो केव पेंटिंग भी बोल दी है। इस पर आधारित एक फिल्म है जिसका नाम है क्या, प्रथम अभिव्यक्ति, ठीक है ना, फर्स्ट एक्सप्रेशन। इस दोनों जो फिल्म है उन दोनों फिल्मों का क्या किया है, लोकार्पण किया है परिचर्चा एवं पुरस्कार वितरण कार्यक्रम में अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के दिन किसके द्वारा किया गया है, तो भूपेश बघेल जी के द्वारा। क्लियर है। ये फिल्म दोनों जो नाम है ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अभी काफ़ी लंबे समय से मैं आपको बता दूं, ये जो मरीन फॉसिल पार्क है ना, ये बहुत चर्चा में है, तो इससे संबंधित फिल्म अगर आ रही है तो इस फिल्म का नाम आपको जानना बहुत ज़रूरी है। पक्के से मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो क्वेश्चन है ना, ये पूछ देगा कि छत्तीसगढ़ में जीवन चिन्ह मानव अस्तित्व के परे, ये जो पिक्चर है यह किस पर आधारित है करके, तो ध्यान रखना मरीन फॉसिल पार्क पर आधारित है। वैसे ही शैलचित्रों पर आधारित प्रथम अभिव्यक्ति को भी पूछ सकता है। मतलब हाँ, प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो प्री के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर छत्तीसगढ़ की कल्चर को संरक्षित करने के हिसाब से अगर कोई ऐसे का टॉपिक दिख रहा है तो आप बता सकते हो सरकार प्रयास कर रही है कि ऐसे माध्यमों से या ऐसे माध्यमों के द्वारा लोगों को क्या किया जाए, जागरूक किया जाए, ताकि छत्तीसगढ़ के कल्चर जो है उसको क्या किया जा सके, कंजर्व किया जा सके, पिक्चरों के माध्यम से लोगों को मैसेज दिया जाए। ठीक है, तो प्री और मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से इस क्वेश्चन को आप देख सकते हैं। बहराडीह में खुला पहला किसान स्कूल। तो जांजगीर चांपा जो जिला है उसमें एक गांव जिसका नाम क्या है, बहेराडीह, और इसमें खुला है प्रदेश का पहला किसान स्कूल। इसका लोकार्पण, इनॉग्रेशन कह दूं, किसने किया है, तो डॉक्टर चरणदास महंत ने किया है। ये छत्तीसगढ़ के विधानसभा अध्यक्ष हैं वर्तमान में। क्लियर है ये? ठीक है। अब ये जो स्कूल है ना, इसमें 18 अलग-अलग विषय में, अब 18 अलग-अलग विषय है जिसमें ट्रेडिशनल जो खेती है वो, उसके बाद मशरूम फार्मिंग, मछली पालन, बकरी पालन, ऐसी बहुत सारी एक्टिविटीज़, मतलब कुल 18 एक्टिविटीज़ के विषयों में जानकारी दी जाएगी, न सिर्फ थ्योरी बल्कि प्रैक्टिकल। और कैसी दी जाएगी, तो बिल्कुल निःशुल्क। इससे क्या होगा, किसानों को लाभ मिलेगा, उनके फसलों के बारे में उनको जानकारी होगी और उनकी उत्पादकता जो है वो बढ़ेगी, जिससे उनकी आमदनी, जो उनका आय है, इनकम है, वो भी क्या होगा, बढ़ जाएगा। क्लियर है ये? प्री पॉइंट ऑफ व्यू से दो फैक्ट इंपॉर्टेंट है कि किसान स्कूल कहाँ है, तो बहेराडीह, किसने लोकार्पण किया है, तो डॉक्टर चरणदास महंत। ज्यादा से ज्यादा पूछ लेगा किस जिले में है, तो Janjgir Champa. Mains point of view से क्या इंपॉर्टेंट है, तो पेपर नंबर 5 में अगर किसानों के लिए इनोवेशन से संबंधित कुछ क्वेश्चन आ गया तो उसमें एग्जाम्पल के तौर पर डाल सकते हो। ठीक है। उसके बाद कृषि क्षेत्र से संबंधित अगर कोई ऐसे आया है तो उसमें एग्जाम्पल के तौर पर डाल सकते हो आपकी सरकार जो है वो किसान स्कूल खोली जिससे किसानों को लाभ मिलेगा, उनके, उन्हें क्या की जाएगी, कृषि क्षेत्र के बारे में जानकारी निःशुल्क दी जाएगी, थ्योरी प्रैक्टिकल, जिससे उनकी आय में क्या हो सकेगी, वृद्धि हो सकेगी। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्या है, छत्तीसगढ़ को मिलेगा डिजिटल गवर्नेंस के लिए, मिला, मिलेगा नहीं, मिला डिजिटल गवर्नेंस के लिए एलेट्स इनोवेशन अवार्ड। तो एक कंपनी है जिसका नाम है क्या, एलेट्स टेक्नो मीडिया, असली नाम है उसका, ठीक है। तो इसके द्वारा क्या किया जा रहा है ना, डिजिटल गवर्नेंस के लिए इनोवेशन अवार्ड दिया जा रहा है। इसके लिए एक समिट कराया गया था, आत्मनिर्भर भारत समिट। तो आत्मनिर्भर भारत समिट में डिजिटल गवर्नेंस के लिए इनोवेशन जो राज्य कर रहे हैं या जो संस्थाएं कर रही हैं उनको अवार्ड दिया जा रहा है। इसी क्रम में हमारा जो समान समाज कल्याण विभाग है, देखो समान कल्याण कहा तो महू है, समाज कल्याण विभाग है, ठीक है, सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट है, उसके द्वारा क्या किया गया था, जो एनजीओज हैं ना उनके पंजीकरण को कंप्यूटराइज्ड किया गया था, कंप्यूटरीकृत किया गया था, और जो मान्यता और अनुदान उनको प्राप्त करने की जो पूरी प्रक्रिया थी या प्रदान करने की जो पूरी प्रक्रिया थी उसको क्या किया गया, ऑनलाइन। तो इनको मान्यता और अनुदान की जो पहले सिस्टम था ना, प्रक्रिया थी, वो कैसी थी, पहले ऑफलाइन थी, जिसके कारण इसमें बहुत ज़्यादा समय लग जाता था। अब उसको क्या किया, तो ना सिर्फ इन एनजीओज को रजिस्टर करने का जो प्रोसेस है उसको क्या किया गया, कंप्यूटराइज किया गया, बल्कि इनको मान्यता मतलब एफिलिएशन देने का और अनुदान और ग्रांट देने का ये जो प्रक्रिया है पूरा, इसको क्या कर दिया गया, ऑनलाइन। जिसके कारण हुआ क्या, कोरोना काल में, जो कोरोना काल था इसमें ये पूरा जो सिस्टम था ऑनलाइन हो गया, तो जो ज़रूरतमंद लोग थे उन तक बहुत ही आसानी से और सही समय पर सहायता जो है उसको क्या की जा सकी, तो पहुंचाई जा सकी। क्लियर है ये बात? ठीक है। अब ये लेने कौन गए थे, तो समाज कल्याण विभाग के जो संचालक हैं, डायरेक्टर हैं, श्री पी दयानंद आईएएस जी, ठीक है ना, वो गए थे। और दिया किसने है, तो एलिट्स टेक्नो के जो सीईओ हैं डॉक्टर रवि गुप्ता, इन्होंने दिया है। क्लियर है ये? प्री पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से विभाग को मिला है, किस लिए मिला है, कौन रिसीव किया, ये तीन, किस समिट में मिला, चार, तो ये चार क्वेश्चन हो गए। पांचवा क्वेश्चन, आप समाज कल्याण से संबंधित, पब्लिक वेलफेयर से संबंधित अगर कोई ऐसे आया है तो इसको एग्जाम्पल के तौर पर यूटिलाइज किया जा सकता है। इसके अलावा आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है, कोरोना काल में हुए इनोवेशंस के संबंधित अगर कोई ऐसे आया तो भी यूज़ कर सकते हो। अगर कोई गुड गवर्नेंस से संबंधित ऐसे आया है तो भी क्या कर सकते हो, इसको एग्जाम्पल के तौर पर आप इस्तेमाल कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब नेक्स्ट, ज्ञानेश्वरी यादव जी भारोत्तोलक, आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, राजनांदगांव की हैं ये, ठीक है, फीमेल वेट लिफ्टर हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इनके बारे में आएगा ना, देखना पक्का पूछेगा कि ये किस खेल से संबंधित है। मैक्सिमम चांस बता रहा हूँ आपको पूछने का। सादा सामान्य रूप से क्या होता है ना कि खिलाड़ियों को खेल से पूछता है cgpsc, ठीक है, ऐसा नहीं है कि इसके अलावा कोई दूसरा क्वेश्चन नहीं बनता है, सामान्य रूप से कह रहा हूँ। अब इन्होंने क्या किया है, junior world weight lifting championship में तीन सिल्वर मेडल जीते, रजत पदक जीते। इसके लिए क्या किया जा रहा है या क्या किया गया, तो हमारे जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने उनको पाँच लाख रुपए की आर्थिक मदद दी है। इससे क्या होगा कि ये और बेहतर तैयारी जो है वो कर सकेंगी। हो सकता है तैयारियों के लिए कुछ छोटे-मोटे इक्विपमेंट्स चाहिए, कुछ सामान चाहिए, तो इस पैसे से उसको ले सकेंगी। और साथ ही उन्हें आश्वस्त किया कि छत्तीसगढ़ सरकार उन्हें सहायक उपनिरीक्षक एएसआई के पद पर क्या करेगी, नौकरी भी देगी। अब इनके जो ट्रेनर प्रशिक्षक जी अजय लोहार, इनको भी क्या है, पाँच लाख रुपए देने दिए जाने की क्या करी है, घोषणा की गई है। आपको बता चुका हूं कौन सा डिस्ट्रिक्ट से है, राजनांदगांव डिस्ट्रिक्ट से है। और कौन से खेल से संबंधित है, संबंधित है तो वेट लिफ्टिंग से संबंधित है। इनका जो कैटेगरी है, वेट लिफ्टिंग में कैटेगरी होता है अलग अलग किलोग्राम का, ठीक है। तो भरोत्तोलक कितने किलोग्राम का है, कितने किलोग्राम की कैटेगरी के अंदर लड़ेगा, ये होता है, ठीक है। नहीं ऐसे हम कहा दो सौ किलो का आदमी जाए पाँच सौ उठा का आज वो कल कोई जीत भी नहीं सकी, तो ऐसा नहीं होता है ना। तो इनका जो कैटेगरी था वो 49 केजी के कैटेगरी में ये पार्टिसिपेट करती हैं, ठीक है। और उसी में इन्होंने क्या किया है ना, तो तीन रजत पदक जीता है। इससे पहले उड़ीसा में जो नेशनल वेट लिफ्टिंग हुआ था उसमें भी अपनी कैटेगरी में ये रजत पदक सिल्वर मेडल जीत चुकी हैं, ठीक है। प्री पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछेगा कौन से खेल से संबंधित है या कौन सा मेडल जीता है, तो सिल्वर मेडल जीता है। कहाँ जीता है, junior world weight lifting championship में। कौन से खेल से संबंधित है, वेट लिफ्टिंग। कौन से जिले से संबंधित है, राजनांदगांव। ये जो तीन पॉइंट्स है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हो सकता है कि इन्हीं में से कोई क्वेश्चन आ जाए। चलिए अब नेक्स्ट क्या है, राज्यसभा द्विवार्षिक निर्वाचन 2022, ठीक है। आपको पता होगा छत्तीसगढ़ जो है ना, वहाँ से राज्यसभा की कितनी सीटें हैं, तो वहाँ से राज्यसभा की पाँच सीटें हैं। अभी कौन-कौन इसमें से पांच एमपी राज्यसभा से थे छत्तीसगढ़ में या छत्तीसगढ़ के, तो पहले फूलो देवी नेताम, ये कांग्रेस की, फिर कांग्रेस से ही केटीएस तुलसी जी, उसके बाद बीजेपी से सरोज पांडे, उसके बाद कांग्रेस से छाया वर्मा जी और बीजेपी से ही राम विचार नेताम जी। समझ में आया? तो कौन-कौन पांच राज्यसभा सांसद छत्तीसगढ़ के, तो फूलो देवी नेताम जी कांग्रेस से, केटीएस तुलसी जी कांग्रेस से, सरोज पांडे जी कहाँ से, बीजेपी, और उसके बाद छाया वर्मा जी कांग्रेस से, रामविचार नेताम जी ये कहाँ से, बीजेपी से। तीन कांग्रेस दो बीजेपी के थे। लेकिन ये जो छाया वर्मा जी और रामविचार नेताम जी हैं, इनका कार्यकाल उनतीस जून, 29 जून 2022 को ख़त्म हो रहा है। इसके लिए दो सदस्यों का निर्वाचन कब होने वाला है, तो 10 जून को होने वाला है। इसका मतदान होगा 10 जून को, ठीक है। तो मतदान होगा तो उम्मीदवार होंगे। तो कांग्रेस की तरफ से दो उम्मीदवार कौन हैं, तो श्री राजीव शुक्ला जी हैं, और कौन है, श्रीमती रंजीत रंजन। तो राजीव शुक्ला जी, रंजीत रंजन जी, ये दो उम्मीदवार हैं कांग्रेस के, ठीक है। अब बाकी लोग सोच रहे होंगे बाकी जो है वो लोग काहे, बाकी पार्टी अपना कोई उम्मीदवार नहीं भेज रही है, तो समझ जाओ कुल 90 सीट की विधानसभा है हमारी, जिसमें से इकहत्तर तो कितने कांग्रेस के पास हैं, एमएलए। मतलब एक नब्बे सीट में से इकहत्तर सीट पर कौन काबिज है? कांग्रेस। तो जो कांग्रेस का उम्मीदवार होगा वो लगभग वही जीतने वाला है, तो बाकी लोग खड़े हो चाहे मत हो, कोई विशेष फर्क क्या होगा, नहीं पड़ेगा। क्लियर है? तो लगभग तय मानो राजीव शुक्ला जी और श्रीमती रंजीत रंजन जी हैं, ये दोनों क्या होंगे, तो ये जो निर्वाचन है उसमें मतदान से जीतकर छाया वर्मा जी और रामविचार नेताम जी की जगह राज्यसभा सांसद बनेंगे छत्तीसगढ़ से। क्लियर है ये? तो ये प्री का क्वेश्चन क्या बन सकता है, तो किनका किनका निर्वाचन हुआ है करके पूछेगा, तो उस समय इन दोनों का नाम रहेगा, शुक्ला जी और रंजन जी का। ठीक है, किनके स्थान पर हुआ है, तो ये आपको ध्यान रखना है। आपको यह भी पूछ सकता है किस पार्टी से संबंधित है, तो ये तीन प्रकार के प्रश्न जो है यहाँ पर बन सकते हैं। चलिए फाइनली विविध वाले सेक्शन पर आ जाते हैं। राज्य का पहला मॉडल हाट बाजार कहाँ बन रहा है, तो बारसूर दंतेवाड़ा। हाट बाजार गांव वाला जानते छो तुम ना। अब यहाँ पर क्या नया किया जाएगा, तो एक ठो एंट्री और एक ठो एग्जिट डोर रहेगा, प्रवेश और निकास का द्वार। इसके अलावा जो पूरा हाट का जो क्षेत्र रहेगा उसको मस्त दीवार से, से घेरा जाएगा। ठीक है, प्रवेश और निकास पर जो सामान आएगा उसके नाप तौल की व्यवस्था भी रहेगी। अब ये क्या है, बाजार है, तो हो सकता है रात को कोई सामान ना बिक पाए, बच जाए, तो उसके लिए ड्राई और कोल्ड स्टोरेज की सुविधा रहेगी ताकि उसको सुरक्षित रखा जा सके। तो प्रीम सीधा पूछ सकता है पहला मॉडल हाट बाजार कहाँ बन रहा है, तो बारसूर दंतेवाड़ा। अब the most awaited picture Bhulan the maze, तो वह देखे हो कि नहीं बताओ, एक भूलन कांदा रहते हैं जंगल में जाग खुंडर बोलत का होते भुला देते कति जावत की के। तो ये जो भूलन द मेज, ये जो मूवी है, पिक्चर है, ये 27 मई को होगी क्या, हो चुकी है रिलीज भाई। ठीक, 27 मई को रिलीज हो चुकी है ये। ठीक है, ऑलरेडी सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय फिल्म के लिए इसको क्या मिल चुका है, राष्ट्रीय अवार्ड मिल चुका है, सड़सठवां राष्ट्रीय अवार्ड मिला था। ठीक है, छत्तीसगढ़ी भाषा की पिक्चर है, बताए तो मतलब कोई ज़रूरत है ही नहीं। किस पर आधारित है, तो संजीव बख्शी का एक उपन्यास है, नाम है क्या, भूलन कांदा। ठीक, न्यूरो सेंसिटिव होता है ये भूलन कांदा, सही में खून में तो इसने हो जाते कथेर भाई। अब तुम खून दूध बताओ कोनो खूंदे होई ता कमेंट करके। और फाइनली ये जो पिक्चर है इसके निर्माता निदेशक प्रोड्यूसर डायरेक्टर कौन है, तो मनोज वर्मा जी। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, आपको पक्के से पूछेगी पता है इसके निर्माता निर्देशक कौन है, तो मनोज वर्मा। चलो आगे, अब नेक्स्ट क्या है, छत्तीसगढ़ के खिलाड़ियों ने फिर बढ़ाया प्रदेश का मान। कैसे बढ़ाया है, तो कर्नाटक में फोर्टी फर्स्ट राष्ट्रीय मास्टर एथलेटिक्स स्पर्धा हुई थी। ये क्वेश्चन प्रीम पूछ सकता है कि इकचालीसवीं राष्ट्रीय मास्टर एथलेटिक्स स्पर्धा कहाँ हुई थी, तो कर्नाटक आंसर आएगा। इसमें छत्तीसगढ़ के खिलाड़ियों ने क्या किया है, तो पंद्रह स्वर्ण, आठ रजत, बीस कांस्य समेत कुल तिरालीस पदक जीते। तो दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एक कहाँ और एक कितने पदक जीते छत्तीसगढ़ ने।
उसके बाद देखिए क्या है, तो मेरा संघर्ष एक पिक्चर है जिसमें मुख्यमंत्री जी क्या करेंगे, भूपेश बघेल जी मुख्यमंत्री की भूमिका निभाएंगे। क्या है ये जो मेरा संघर्ष पिक्चर है ना, इसमें एक जन हीरो रहता है। अब वो जो हीरो रहता है ना, वो मछली पालन करते हैं, बाद में बहुत बड़े आदमी बन जाते हैं। तो मुख्यमंत्री जी पिक्चर में ओखर ओला सम्मानित करल जाते हैं कि भाई चलो बढ़िया तुम मछली पालन करें, नाम कमाए, पैसा कमाए की के। तो वो मुख्यमंत्री जी से रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज़ एक घाव मोर सती एमे तरिया में जाल डाले काम ला कर देते इस करके, मतलब कर देते मतलब ऐसा नहीं है कि उनको बोलता है काम कर दे, मतलब मेरे सम्मान में एक बार आप डाल दो चलो जाल करके, ठीक है। तो उनके सम्मान में पिक्चर में मुख्यमंत्री जी के द्वारा क्या डाला जाता है, तालाब में ऐसा जाल डाला जाता है। तो वही जो सीन है ना, उसमें मुख्यमंत्री की भूमिका में श्री भूपेश बघेल जी हैं, वो जाल डाल देते हैं, ठीक है। नवंबर मास में रिलीज होगी, सात भाषा में होगी, देख लो तो वीडियो में कमेंट करके बताहू। उसके बाद मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने बीजापुर में समर्थन, समर्थ, समर्थन नहीं, समर्थ पुनर्वास केंद्र का क्या किया है, लोकार्पण किया है। तो बीजापुर में ना दिव्यांग जो बच्चे हैं उनके जीवन निर्वाह और शिक्षा हेतु बनाया गया है समर्थ, ठीक है। तो प्री के लिए इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है कहाँ, मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है, पूछेगा भैया ये जो समर्थ कार्यक्रम है ये क्या है, ठीक है। तो थर्टी वर्ड्स में लिखने के लिए पेपर नंबर पाँच में आ सकता है। तो बताइएगा दिव्यांग बच्चों के जीवन निर्वाह और शिक्षा हेतु बनाया जाता है समर्थ, ठीक है। पहला कहाँ खुला है, बीजापुर में, बता देना। चलो नेक्स्ट क्या है, तो डॉक्टर किरणमयी नायक को नारी शक्ति अवार्ड। तो आपको पता होगा छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग जो है ना, उसकी अध्यक्ष हैं कौन, तो डॉक्टर किरणमयी नायक। अब इनको क्या मिला है, तो नारी शक्ति अवार्ड से इनको सम्मानित किया गया है। तो राष्ट्रीय स्तर पर दादा साहेब फाल्के आइकन अवार्ड में नारी शक्ति अवार्ड किनको मिला है, तो डॉक्टर किरणमयी नायक को, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्या है, प्री पॉइंट ऑफ व्यू से पूछ सकता है, पहले अवार्ड कौन सा मिला है, सेकंड पूछ सकता है छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष कौन है, तो दो, दो प्रकार से जो क्वेश्चन है उसको पूछ सकता है। फाइनली आज का लास्ट टॉपिक क्या है, तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स दो हज़ार बाईस। अब ये जो यूथ गेम्स है उसमें छत्तीसगढ़ के ग्यारह खिलाड़ी जो है ना गतका, गतका मतलब इसको इंडियन मार्शल आर्ट्स कहा जाता है, गतका खेल में क्या कर रहे हैं, अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करेंगे। छः पुरुष हैं इसमें और पांच महिलाएं हैं। इसमें पहली बार आपको पता होगा योगासन को भी शामिल किया गया है। छत्तीसगढ़ से योगासन में कौन पार्टिसिपेट कर रहा है, मैं ऑलरेडी बताया था, कमेंट करके आप लोग बताना कौन है करके, ठीक है। चलिए अब ये जो यूथ गेम्स है कहाँ हो रहा है, तो इस साल हरियाणा, पंचकुला में, और 4 जून से आयोजित है, मतलब आज से चालू हुआ था करके, ठीक है। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स में हिस्सा लेने वाले जितने खिलाड़ी हैं उनको Raipur में क्या हुआ था, 7 दिवसीय एक प्रशिक्षण शिविर था, उसमें उनको तैयारी कराई गई है, ठीक है। तो प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहले खेलो इंडिया यूथ गेम्स इस साल कहाँ हुआ है, कब से शुरू हुआ, क्लियर है ये। इसके अलावा पूछ सकता है योग में किसने पार्टिसिपेट किया था, क्यों? क्योंकि योग को पहली बार शामिल किया गया है। बहुत ज़्यादा पूछा तो ये भी पूछ सकता है कि शिविर कहाँ आयोजन हुआ था इसका, तो Raipur में आयोजन हुआ था प्रशिक्षण शिविर। डन। चलिए, तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ थे 31 मई तक के, उसको मैंने कवर कर लिया है। फाइनली कुछ क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस का आपको क्या करना है, तो आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में देना है। पहला प्रश्न है, किस स्थान पर प्रदेश का पहला किसान स्कूल खोला, खोला गया है? इसको ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं यार, आसानी से बता सकते हैं आप लोग। अगला क्या है, नेशनल पार्क क्षेत्र में वन संसाधन मान्यता पत्र देने वाले राज्य कौन कौन से हैं, इसको भी इजीली बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, राज्य का पहला मॉडल हाट बाजार कहाँ बनाया गया है? इजी चीजी क्वेश्चन है जी, तुम ना आराम से बता डर हो। उसके बाद है अंतर्राष्ट्रीय मानक प्रमाण पत्र प्राप्त जगदलपुर प्रियदर्शनी इंदिरा स्टेडियम किस खेल से संबंधित है, ये भी बता सकते हैं। और उसके बाद मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल निम्न में से कौन सी फिल्म मुख्यमंत्री के किरदार को निभाते हुए नजर आएंगे? और फाइनली लास्ट क्वेश्चन जो है, डेनेक्स के महिलाओं द्वारा मां दंतेश्वरी को अर्पित करने के लिए तैयार की गई चुनरी की लंबाई कितनी है? डन। तो यहाँ पर सारे क्वेश्चंस हो जाते हैं खत्म। इसके साथ ही इस वीडियो को भी यहीं पर मैं एंड कर देता हूँ। आप सभी से मुलाकात होगी मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.